Hello friends, welcome to my YouTube channel. Guys, Rajasthan PTT का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। अगली प्रक्रिया आपकी स्टार्ट होगी काउंसलिंग की। तो इस वाले वीडियो में बात करेंगे कि काउंसलिंग के रजिस्ट्रेशन किस तारीख से शुरू होंगे, जिन बच्चों के 260 प्लस 280 प्लस नंबर हैं, क्या उन बच्चों को मौका मिलेगा या नहीं, पीटीटी में कितने प्रतिशत बच्चे पास हुए हैं और पीटीटी 2022 के टॉपर छात्र जो हैं उनके बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर पहले आप विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। जब आप नोटिफिकेशन बेल को ऑन करेंगे तभी मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जो नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने पहली बार पीटीटी का एग्ज़ाम दिया है, उन बच्चों को नहीं मालूम है कि काउंसलिंग क्या होती है, कॉलेज अलॉटमेंट क्या होता है, कितनी लिस्ट जारी की जाती हैं। तो काउंसलिंग की सारी प्रक्रिया जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल के माध्यम से आपको पीटीटी के बारे में पूरी की पूरी बिल्कुल सही जानकारी दी जाएगी। यानी कहने का मतलब यह है कि काउंसलिंग से लेके कॉलेज अलॉटमेंट तक सारी जानकारी दी जाएगी। तो जो नए बच्चे हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें आप लोग। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि काउंसलिंग के रजिस्ट्रेशन किस तारीख से शुरू हो सकते हैं। गाइस, आयोग काउंसलिंग का शेड्यूल बहुत ही जल्द जारी कर, कर देगा। तो देखिए, काउंसलिंग का शेड्यूल जारी होने के बाद सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन की जो फीस होगी वो होगी पाँच हज़ार रुपये। तो देखिए, फीस जमा करने के बाद आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं, यानी कि कॉलेज चॉइस आप लोग कर सकते हैं। और आपको एक बात ध्यान में रखना है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको कॉलेज फिल करने होंगे। तो रजिस्ट्रेशन जो है आपके दो या तीन अगस्त से स्टार्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से जो आपका डाउट था वो क्लियर हो जाता है। अब हम बात करेंगे जिन बच्चों के 260 प्लस 280 प्लस नंबर हैं, क्या उन बच्चों को मौका मिलेगा? जी हाँ, आप लोगों को मौका मिल भी सकता है। जो साइंस वर्ग के स्टूडेंट्स हैं उनको मौका नहीं मिल सकता है, उन बच्चों को मौका मिलेगा हंड्रेड परसेंट। ये मान के चलिए सिक्सटी परसेंट आपको मौका मिल सकता है जो साइंस वर्ग के बच्चे हैं। अगर हम बात करें ओबीसी वर्ग, तो आर्ट की अगर हम बात करें तो आर्ट में जिन बच्चों के 260 से 280 प्लस नंबर है तो उन बच्चों को मौका मिलेगा काउंसलिंग कराने का। तो साइंस वर्ग के जो स्टूडेंट्स हैं वो भी काउंसलिंग में हिस्सा ले सकते हैं। आप लोग काउंसलिंग में हिस्सा लीजिए। अगर आपको कॉलेज मिल जाता तो अच्छी बात, अगर नहीं मिलता है तो एक बात आपको ध्यान रखने की आपको ऑल राजस्थान सिलेक्ट करना है। यानी कि कहने का मतलब है राजस्थान में जितने भी कॉलेज हैं आपको सभी कॉलेज सिलेक्ट करने होंगे, ठीक है। यहाँ से भी आपका डाउट क्लियर हो जाता है। अब हम बात करेंगे कि पीटीटी में कितने प्रतिशत छात्र पास हुए हैं और पीटीटी 2022 के जो टॉपर स्टूडेंट्स हैं कौन-कौन हैं, देखते हैं। तो देख लेते हैं पीटीटी के टॉपर्स लिस्ट, जिन बच्चों ने टॉप किया है।
जेएनवीयू की ओर से आयोजित पीटीईटी परीक्षा 2022 का परिणाम शुक्रवार को घोषित किया गया। अगर हम बीएड के दो वर्षीय पाठ्यक्रम की बात करें तो उसमें जयपुर के अनुराग शर्मा ने टॉप किया है। जेएनवीयू की ओर से आयोजित पीटीईटी 2022 का परिणाम शुक्रवार को घोषित किया गया। बीएड के दो वर्षीय पाठ्यक्रम में जयपुर के अनुराग शर्मा ने टॉप किया। वहीं चार वर्षीय इंटीग्रेटेड पाठ्यक्रम में सीकर के अकबर अली अव्वल रहे। पीटीटी पीटीईटी तीन जुलाई को हुई थी। दो वर्षीय पाठ्यक्रम में अलवर के अंशु सिंह राजपूत दूसरे स्थान पर रहे। तीसरे स्थान पर हनुमान, हनुमानगढ़ के धर्मप्रीत सिंह व अलवर के हितेश कुमार गजवानी रहे। वहीं चार वर्षीय इंटीग्रेटेड में चित्तौड़गढ़ के हर्षवर्धन सिंह चूड़ावत दूसरे बार जोधपुर की निर्मा तीसरे नंबर पर रही हैं। सो गाइस, ये है पीटीईटी 2022 के दो वर्षीय बीएड कोर्स के टॉपरों की लिस्ट। रैंक वन पे हैं अनुराग शर्मा, जयपुर से हैं ये। रैंक दो पे हैं अंशु सिंह राजपूत, ये अलवर से हैं। तीसरे स्थान पर हैं रैंक तीन। तृतीय स्थान पर दो अभ्यर्थी हैं हनुमानगढ़ के धर्मप्रीत सिंह व अलवर के हितेश कुमार गजवानी। वहीं अगर हम चार वर्षीय बीएड कोर्स की अगर हम बात करें तो इसमें रैंक वन पे हैं अकबर अली, जो कि सीकर से हैं। रैंक दो पे हैं हर्ष हर्षवर्धन सिंह चूड़ामत, ये चित्तौड़गढ़ से हैं। रैंक तीन पे निर्मा, ये जोधपुर से हैं। पीटीटी 2022 परीक्षा राजस्थान के समस्त 33 जिलों में पंद्रह परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की गई थी। इस परीक्षा में कुल चार लाख पचासी हजार चार सौ पचासी परीक्षार्थियों ने भाग लिया, जिसमें बीएड दो वर्षीय पाठ्यक्रम के तीन लाख बयालीस हजार आठ सौ बयासी तथा बीए बीएड एवं बीएससी बीएड के चार वर्षीय पाठ्यक्रम के एक लाख बयालीस हजार छः सौ तीन परीक्षार्थी शामिल थे। पीटीटी रिजल्ट जारी करने के बाद अब जयनारायण विश्वविद्यालय जोधपुर बहुत जल्द काउंसलिंग का शेड्यूल जारी जारी करेगा। बीएड कोर्स में दाखिले के इच्छुक उम्मीदवारों को पाँच हजार रुपये काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन फीस जमा करानी होगी। रिजल्ट के आगे की प्रक्रिया देख लीजिए। काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन, फिर इसके बाद काउंसलिंग में पंजीकरण की अंतिम तिथि, फिर इसके बाद अवार्ड मूवमेंट, फिर इसके बाद पहली सूची की घोषणा की जाएगी, फिर इसके बाद दूसरी सूची की घोषणा की तिथि, फिर इसके बाद तीसरी सूची की घोषणा की तिथि, फिर इसके बाद प्रवेश प्रक्रिया की समाप्ति, फिर इसके बाद काउंसलिंग की अंतिम तिथि, फिर इसके बाद शैक्षणिक सत्र का प्रारंभ हो जाएगा। वर्तमान में अपवर्ड मूवमेंट की सुविधा उपलब्ध है। अभ्यर्थी इसकी सुविधा का लाभ ले सकता है। अभ्यर्थी आवंटित बीएड कॉलेज को रिपोर्ट करने के बाद यदि उसे मेरिट अनुसार नया कॉलेज आवंटित हो जाता है तो उसे नए कॉलेज में रिपोर्ट करना आवश्यक होगा। पहले आवंटित कॉलेज में प्रवेश इस स्थिति में निरस्त हो जाएगा। यदि अभ्यर्थी को नया कॉलेज आवंटित नहीं होता है तो उसका प्रवेश पहले आवंटित कॉलेज में जारी रहेगा तथा नहीं जाने पर शुल्क भी नहीं लौटाया जाएगा।
तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। जो भी नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने पीटीटी का पहली बार एग्जाम दिया है, उन बच्चों को नहीं पता है कि काउंसलिंग क्या होती है, कॉलेज अलॉटमेंट क्या होता है, तो पीटीटी से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से काउंसलिंग से लेके कॉलेज अलॉटमेंट तक की पूरी जानकारी दी जाने वाली है। तो सभी बच्चे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।